Good morning friends, GST platform के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ friends, GST annual return for financial year 21-22 के अंदर TABLE 8A में जो डिफरेंसेस आ रहे हैं उसको लेकर के काफ़ी सारी क्वेरीज जो हैं वो पूछी जा रही हैं। तो यहाँ पर सवाल ये आ रहा है कि TABLE 8A में जो फिगर्स ऑटो रिफ्लेक्ट होकर के आए हैं उसके अंदर ये चेंजेस किस तरीके से रिकंसाइल किया जाएगा। जुड़े रहिएगा इस वीडियो के एंड तक ताकि आपको भी GSTR-9 का जो TABLE 8A है उससे रिलेटेड इम्पॉर्टेंट अपडेट अच्छे से समझ में आ सके। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो एनुअल रिटर्न के अंदर डैशबोर्ड ओपन होता है उसमें एक इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए शेयर किया गया है, जिसमें ये बताया गया है कि computation of input tax credit has been made based on GSTR-1 और IFF filed by your corresponding suppliers up to 30th November 2022, यानी कि 30 नवंबर 2022 तक 21-22 से रिलेटेड जो भी इनवॉइसेस आपके सप्लायर ने अपलोड कर दिया है वो अब आपके टेबल नंबर 8A में रिफ्लेक्ट जो है वो करेगा, क्योंकि 30 नवंबर यहाँ पर लास्ट डेट सेक्शन 37 के अंदर एक्सटेंड करी गई थी वाइड फाइनेंस एक्ट 2022। लेकिन अब समस्या क्या आ रही है कि जो आपका GSTR 2A का डेटा है वो ऑटो रिफ्लेक्ट हो रहा है TABLE 8A में, और वो दोनों डेटा आपस में रिकंसाइल नहीं है, आपस में उसके अंदर डिफरेंसेस जो हैं वो आपको नजर आ रहे हैं। यहाँ पर जो हमारे पास TABLE 8A का ऑप्शन है उसको जब आप डाउनलोड करेंगे इसमें कुछ समय आपको लगता है TABLE 8A के डेटा को प्रॉपरली डाउनलोड करने के लिए। लेकिन आप ये समझिए कि जो TABLE 8A है इसके अंदर कौन सी फिगर्स इंक्लूड होती है, इन सारी चीज़ों को लेकर के इस बार की हमारी जो मैगजीन दिसंबर महीने की रिलीज होने वाली है उसमें हमने GSTR-9 और 9C से रिलेटेड आप लोगों के लिए FAQs भी तैयार किए हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो दिए गए नंबर्स पे कॉल करके व्हाट्सएप करके आप टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। GSTR-9 9C का फाइलिंग सेशन जो हमारे रिकॉर्डेड सेशंस हैं वो भी अब मोबाइल एप्लीकेशन पे अवेलेबल करवा दिए गए हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक GSTR-9 9C का सेशन नहीं देखा है तो आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस लिंक में जा करके डायरेक्टली सेशन देख सकते हैं और अपनी फाइलिंग जो है आज के आज स्टार्ट कर सकते हैं और अपनी फाइलिंग कंप्लीट कर सकते हैं ऑन और बिफोर ड्यू डेट, जिसमें टेबल वाइज एक्सप्लेनेशन आपको दिया गया है किस तरीके से आप 9 9C file करेंगे। डिटेल्स के लिए आप सेम नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं।
अब यहाँ पर जो हमारा TABLE 8A है उसके अंदर जो फिगर्स ऑटो रिफ्लेक्ट हो रहा है, जैसे इंटीग्रेटेड टैक्स में आप देखेंगे इस पर्टिकुलर केस में यहाँ आ रहा है thirteen lakh sixty one thousand four forty six point zero four. Central tax and state tax के अंदर अमाउंट जो है वो भी रिफ्लेक्ट हो रहा है, लेकिन ये जो चार अमाउंट है या तीन अमाउंट आपके पास ऑटो रिफ्लेक्टेड है, ये G S T R two A के table number three and table number five से आए हैं। लेकिन कई केसेस में क्या हो रहा है, जो G S T R two A का टेबल नंबर थ्री है वो और टेबल नंबर फाइव है, दोनों का समेशन इस अमाउंट के इक्वल नहीं बैठ रहा है। इसका क्या कारण है? इसके लिए आपको समझना होगा TABLE 8A का अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स। ये कहता है TABLE 8A के अंदर अगर आप डाउनलोड करेंगे उसमें इंफॉर्मेशन आपको ये मिलेगी कि accounting of input tax credit जो है वो किस तरीके से होता है। लेट सपोज आपने किसी ऐसे सप्लायर से कोई ऐसी सर्विस ली है, मान लेते हैं जीटीए की सर्विस आपने रिसीव करी हो और वो GTA service provider under reverse charge mechanism GST की लाइबिलिटी जो है वो डिक्लेयर कर रहा है, तो इस सिचुएशन में होगा क्या, जीएसटीआर वन के अंदर जब वो इनवॉइसेज अपलोड किए जाएंगे तो वो जो इनवॉइसेज हैं वो टिक किया जाएगा अंडर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, और वो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म का डेटा आपके TABLE 8A में रिफ्लेक्ट नहीं होता है। आपके 2A में तो वो पार्टी वो इनवॉइस नजर आएगा, लेकिन TABLE 8A के अकाउंटिंग पर्पस के लिए वो डेटा काउंट नहीं होगा। यहां पर दूसरी चीज ये है, TABLE 8A में पहला इंपैक्ट आरसीएम का आएगा, दूसरा इंपैक्ट आता है अमेंडेड इनवॉइस का। हो सकता है इससे पहले जब आप वर्किंग्स कर रहे थे तो 21-22 के जो इनवॉइसेस आपके सप्लायर ने अपलोड किए थे वो अमेंड नहीं किया। हो सकता है 30 नवंबर से पहले उसने आपको जो इनवॉइसेस दिए हैं उसने अपनी जीएसटीआर 1 में अमेंड कर दिया। तो जैसे ही उसने अमेंड किया तो आपका अमेंडेड वैल्यूज जो है वो TABLE 8A के लिए काउंट होगा। फॉर एग्जाम्पल आप समझिए, आपने जीएसटीआर 9 का TABLE 8A download किया था 1 सितंबर 2022 को, उसमें एक इनवॉइस आपका 1 लाख रुपए का दिख रहा था फ्रॉम XYZ supplier. अब इस पर्टिकुलर सप्लायर ने 1 सितंबर 2022 और 30 नवंबर 2022 के बीच में उसने क्या करा, आपका जीएसटीन के बजाय उसने जीएसटीन आपका अमेंड कर दिया और अमेंड करके किसी और थर्ड पर्सन का जीएसटीन नंबर जो है उस पर्टिकुलर इनवॉइस के साथ टैग कर दिया है। तो इस सिचुएशन में जब आप 30 नवंबर के बाद TABLE 8A डाउनलोड करेंगे तो आपको TABLE 8A में ये एक लाख रुपए का इनवॉइस जो है वो नजर नहीं आएगा, बल्कि न्यू जीएसटीन में ये इनवॉइस चला जाएगा। तो अगर ऐसी कोई डिफरेंसेस आती हैं आपके पास तो आपको ये चीज चेक करना मैंडेटरी है कि कहीं कोई इनवॉइस अमेंड तो नहीं हो गया है। सिमिलर सिचुएशन हो सकता है कि पहले आपके सप्लायर ने इनवॉइस जो है वो बी टू बी में ऐड करा हो और चूंकि आपने उसका इनवॉइस पेमेंट ही नहीं करा है तो उसने क्या करा, बी टू बी इनवॉइस को अमेंड करके उसे कर दिया है बी टू सी इनवॉइस के अंदर। तो ये कुछ चीजें हैं जहां पर आपको TABLE 8A के अंदर डिफरेंसेस जो हैं वो क्रिएट करके देंगी। इसके बाद जो अगला है कारण TABLE 8A में डिफरेंस आने का, वो अगर 30 नवंबर के बाद कोई भी इनवॉइसेस अपलोड करेगा, बेसिकली पोर्टल पे एक्सेप्ट तो करेगा नहीं, लेकिन बाय चांस अगर 30 नवंबर के बाद कोई भी इनवॉइसेस अपलोड की जाती है 21-22 से रिलेटेड, तो वो भी आपको नजर नहीं आएंगी TABLE 8A के अंदर। 2A में तो नजर आएगा लेकिन TABLE 8A में वो ऑटो पॉपुलेट नहीं होगा। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखते हुए TABLE 8A का डेटा जो है वो मैच करना है ताकि किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम जो है आपको नहीं आए। यहां अगर आप देखेंगे total credit available for inward supplies other than imports and inward supply liable to reverse charge but includes services received from SEZ, ये टेबल 2A का पार्ट बनता है। इसके बाद this would be the aggregate of all the input tax credit that has been declared by the supplier in GSTR 1. ये जितने सप्लायर ने आपकी GSTR 1 और IFF में फाइल करी है फिगर्स, वो सारा का सारा ऑटो पॉपुलेट इस टेबल के अंदर होता है। तो यहां पर आपको TABLE 8A के साथ TABLE 8B का रिकंसिलेशन करना है, बेसिकली GSTR 3B का डेटा। ये किस तरीके से डेटा फ्लो होता है टेबल वाइज, ये आपको हमारे इस सेशन में पता लग जाएगा। तो इस सेशन का बेनिफिट आप ले सकते हैं। लेस देन 30 डेज अब बचे हैं GSTR 9 की फाइलिंग के लिए। चलिए इस वीडियो को यही एंड करते हैं। आशा करते हैं आपको ये चीजें अब क्लियर हो गई होंगी कि GSTR 9 का जो TABLE 8A है उसके अंदर डिफरेंसेस आने के कुछ रीजंस क्या-क्या हो सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम ट्यून इन किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिया गया रेड कलर का सब्सक्राइब बटन प्रेस कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक रेगुलरली पहुंचती रहें। Thank you and have a nice day.